हाई स्टुडेंट्स तो आज मैं आपको सिखाऊंगा डिवीजिबिलिटी रूल 4 11 12 13 14 15 तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम पास किया है ना बातों में टाइम वेक्ट करना नहीं चाहता मैं तो अगर बात करना होगा तो किसी दिन लाइब हाऊंगा उस टाइम बात तो तो देखें अगर की normos अगर अब्हेंस आपकोhim करना तो किया किया जाए थिक है तो चलिए देखते है शुरूस एक नमबर 3 3 8 4 6 6 6 7 ठीक है यह फ़ेक्ञवर रहे तो मुझे पता करना है कि 11 दी तो है कि आपको सिंपल सा काम करना है कि moje star और्टकर देखिए यह यह और प्लेस नमबर को प्लस कर देंगे तो क्या होगा साथ प्लस च्छे तेरा तेरा प्लस चार आपका हो गया अब आपके जो बचेवे हैं, event place, इन सबको भी add करना होगा, कहां, कुंसा, कुंसा है, तो देखिए, ये है, फिर ये है, फिर ये है, हाना, तो देखिए, 6 प्लस 6, 12, 12 प्लस 8, 20, हाना, 12 प्लस 8, 20, तो देखिए, ये भी आया, 20, अगर इन दोनों का difference 0 आया, तो वो नमबर 11 से divide होता है, clear, देखिए, ये तो जिरुवार रहा है, that means क्या, ये जो नमबर है, पुरा, ये 11 से divide होता है, ठीक है, तो चलिए एक और लेते हैं, 9, 8, 4, 8, 1, 2, 3, 4, 5, ये एक नमबर है, ठीक है, जैसा मैंने कहा तो वह ये करूँगा, इसको, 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 और इसको मैं add कर लेता हूँ, ठीक है, 5, प्लस 3, 8, 8, प्लस 1, 9, 9, प्लस 4, 13, 13, प्लस 9, आपका हो गया 22, तो चलिए लिख लेता हूँ 22, चलिए यहां लिखता हूँ, उसके बाद, यह, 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 और यह, सबको add कर लोगा, देखर 8, प्लस 8, 16, और 16, प्लस 2, 18, 18, प्लस 4, 22, इन दोनों का difference क्या आ रहा है, 0, that means यह जो बड़ा सा number दिख रहा है, आपको यह 11 से divide होता है, बहुत easy है, चलिए अब next trick सिखते है, 12 के लिए, 12 के लिए, कि कोई भी number 12 से divide होता है, कि नहीं, वो कैसे जाने, तो एक लेते हैं, 36, 36, 24, ठीक है, मेरा काम है, आपको concept सिखाना, आपको rule सिखाना है न, math के basic सिखाना, question हो, अगर आप लेके खुद, एक बड़ ट्राइ कीजिए, implement करके देखे, आप लोग जह से ज्यादा practice करेंगे, उतना आपका दिमाग में याद रहेगा, अधर वाइस आप लोग भोल जाएंगे, ठीक है, तो 13 के लिए, 12 के लिए, अगर कोई भी number, ठीक है, अगर कोई भी number के आपका, 3 और 4 इन दोनों से divide होता है, तो वो 12 से भी divide होगा, ठीक है, तो देखिए, 3 और 4 के लिए, ठीक है, मुझे इसको चेक करना है, तो पहले मैं 3 के लिए चेक करूंगा, मैंने आपको इस से पहले वाले वीडियो में बताया हुआ है, 1 से लेके पु मुझे क्या करना है, 3 से चेक करना पड़ेगा, पहले देखिए, 3 से जाएगा, तो ही यह, 3 और 4 से जाएगा, तो ही यह 12 से जाएगा, ठीक है, तो 3 के लिए चेक करना है, 3 प्लस 6, 9, 9, 18, 19, 20, 24, तो 24 तो 3 से जाता है, तो 24 तो 3 से जाता है, तो 3 के लिए पास, 4 के लिए च जाता है कि नहीं तो लाजट दो जीट फोर से जाता है यह फोर से भी पास इसका मतलब क्या हुआ यह थ्री फॉर से जाता है कि कुछ हम क्या समझाएंगे यह जाता है यह थे टूवेल और एक देखते हैं ठीक है कि सपोर्ज यह नंबर है तो मुझे क्या चेक करना पड़ेगा ट्री और फॉर के लिए देखें मैं छेक करता हूं 6 प्लस 7 है ना 6 प्लस 177 प्लस 4 11 प्लस 12 12 प्लस 6 18 18 प्लस 927 यह आग्या 27 यह 3 से डिवाइड होता है अब मुझे चेक करना है 4 के लिए तो लास्ट का दो डिजिट देखूंगा लास्ट का दो डिजिट तो 4 से जा रहा है तो इसका मतलब क्या समझो यह है पूरा का पूरा नंबार 12 से भी डिवाइड होता है क्लियर चलिए अब हम लोग सिखते हैं 13 के लिए 13 का बहुत ही मजा है वीडियो पुरा देखेगा क्योंकि सब के अलगलग रूल से सब जितने भी मैं सिखाने वाला अभी 15 तक के सब के सब अलग अलग रूल से ठीक है तो बाइट अगर हम लोग 13 के लिए चेक करते हैं कोईश और इस 6 का इंटू कर दिजया आप के फूर से ठीक है ये 6 का इंटू कर दिजये किस से फॉर से उसके बाद सिक्स फॉर्ड़ बाद यहां लगा दीजिए और एड़ कर दीजिए निगा फॉर नाइन क्लियर ठीक है उसके बाद फिर से आप तो आप समझ नहीं पा रहा है कि इतना बड़ा नंबर है थाटीन से जाता है कि नहीं तो सेम चीज़ दुबारा करेंगे यहां सेक्षन बना देंगे इंटू अब देखें यह तो थाटीन से जाता है तो अगर आप इस तरह से फोलो करते वह आएंगे और अगर आप लास्ट में देखेंगे कि थाटीन से डिवाइड होने वाला नंबर है यह तो क्या है थाटीन फाइव जा शिक्स्टी फाइव होता है यह थाटीन का डिवाइड हो रहा है 65 तो इससे मैं क्या समझूगा जो नंबर बिरको दिया गया है 4706 it will be divided by 13 clear चलो और एक नंबर देखते हैं ओके और एक नंबर है आपका 5889 ठीक है चलो 588 और 9 ठीक है इसके लिए देखते है तो दियाल से देखिए 5889 मुझे सेक्षिन बनाना है मैंने कहा था सेक्षिन बनाऊंगा मनाया क्या करूंगा इंटू फोर लाइन फॉर थाटी शिक्स एट प्लस 6 14 4 वार न है एट प्लस 4 12 2 1 6 24 आ गया अब मुझे पता नहीं है 624 13 से जाता है कि नहीं मैं 13 के लिए चेक कर रहा हूं फिलाट ठीक है 13 से जाता है कि नहीं मुझे पता नहीं फिर सेक्षिन करूंगा फिर इंटू 4 कर दूंगा 4 फोर जा 16 16 को यहां पर एड़ कर आएगा 6 प्लस टू 8 6 प्लस 1 7 अब देखिए जो 17 है यह 13 का टेबल में आता है अना 13 इंटू 6 आपका हो जाता है सब्सक्राल शेंटू से किला पढेटवर जाओं मेरा जो यह बड़ा व्हाम यह अदानि यह 30 इन से भाल होता है चलिए णेच्ट जलते हическая अब हम लोग सबने हैं इलेवन का करने हैं सबसटने हैं तुछलं करने हैं सुट मोटिन है कर जाता है तो वह 14 से भी जरूर जाएगा चलिए कोशन देखते हैं कोशन आप देखिए वेरे पास फोर फोर टूफोर है ठीक है सिंपल साथ मैं फेले टू के लिए चेक करूंगा इवेन नमबर है तुसे तो जाना ही जाना है तो के लिए पास उसके बाद सेवन के लिए का करते हैं मैं आपको से कहा था इसे पहले वीडियो है मैं यहां जल्दी बताता हूं सेक्षन करेंगे इसका एक हम्हें पर मैनेस करेंगे इसका डफालातबा एक है ए फिर में इसको लूँगा क्योंकि इतना बड़ा तो वे समझने पाऊंगा से लिए नहीं जाता है टीर में कि क्या करूंग वे इसको और इसको ड हो गया मैंने सब डीट कर घूँगा नेखिया आप थार्टि वॉनग घर्ट पायव को अगर्प यह उन्हाएं ऑसा निए भी से जा रहा है तो अगर तो वह 14 इस तरह से आपको चेक कर लोगा करता है तो आप लोग इस तरह से किड़ी चलो और एक क्वेसिन करता है ठिक है और एक क्वेसिन लेता हूं मैं पूर फाइब सेवन नाइन फूर क्लियर है चलिए अब मैं फटा फट करता हूं और का डबल करके हैं माइनस यहां आगे वन सेवेन ठीक है वन का डबल करके माइनस डबल करके माइनस देखें फिस से डिवाड़ अब आगे यहां फॉर फाइब सेवन नाइन फॉर यह डिविजीबल है ऐसेवन से हना तो मैंने सेवन के लिए चेक कर लिया इसको और देखें लास्वे तो यह इवन नंबर है फोर है लास्ट में तो तू से बीजाता है तो यह जो number है, यह 7 और 2 दोनों से जाता है, इसका मतलब क्या, यह 14 से भी divide होने वाला है, पक्का, clear, चलिए, अब 15 के लिए चेक करता है, ठीक है, 15 के लिए देखते हैं, 15 के लिए देखते हैं, ठीक है, तो question ले लेते हैं, 217890, ठीक है, तो मेरा ध्यान से सुनेगा, कोई भी 15 से अगर जाता है, तो आपको यह देखना है, कि वो 3 और 5 से अगर जाता है, तो 15 से भी जाएगा ही जाएगा, ठीक है, तो मुझे 3 और 5 के लिए चेक कर रहा है, 15 के लिए चेक नहीं करना है, 15 से डिवाइड करके मुझे को टाइम लाजेगा, तो देखिए, किसी भी नमर क लाव मजी रोए वह फाइव से तो चला है अब मुझे क्या बाखिया थ्री से चेक करना है इसको देखिये अब देख टू प्लस 179 10 10 प्लस 18 1827 तो यह तो थ्री से जाता है थाना थ्री 927 तो ठीक लिबिए पास तो यह 35 दोना से जाला धेट मिश्काइब 15 से भी divide होगा ठीक है clear है चलिए औरेक करते हैं और एक करते हैं 543735 543735 थीक है तो मुझे क्या करना है थी से जाता है या पाइट से जाता है इन दोनों से चेक करना है तभी अगर दोनों से जाएगा तभी 15 से जाएगा है ना तो देखते हैं यह देखें लास्ट में 5 है 5 से तो पास हो गया अना लास्ट इजिट 5 है अब मुझे बागे राखले 3 से चेक करना प्लस ही करूगा 9 प्लस 10 19 और 19 20 21 22 22 प्लस 5 27 आया ठीक है यह सब को प्लस करके आया 27 है ना और 27 के लिए तो देखिए यह जो नंबर है यह 3 से भी जा रहा है इसका मतलब क्या यह 15 से भी जाएगा क्लियर होप करता है आपको समझ में आओगा नेक्ट वीडियो में आपको लेकर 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 आओंगा आप लोगों के लिए